हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपसे डिस्कस करेंगे electric potential and potential energy, जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है और जो कि JEE मेंस और एडवांस में इसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो इसलिए JEE मेन का भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है। ठीक है जी, इसमें सभी का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता, इसलिए इस टॉपिक को हमने चुना है। तो हम आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक को लेकर कि potential energy होता क्या है। ठीक है, तो हम ये आपको लिखेंगे नहीं, हम बस बोलेंगे, हमारी बात को ध्यान से सुनना। ठीक है, potential energy, potential energy क्या होता है कि वर्क अगेंस्ट कंजर्वेटिव फील्ड। जैसे कि हम समझाएँगे आपको, जैसे एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इसमें अगर कोई पॉजिटिव चार्ज डालेंगे तो इस पर फोर्स क्या उल्टा लगेगा, ठीक है, सॉरी फोर्स इधर ही लगेगा। अगर हमें इधर हमें इसे रोकना है, पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा, तो हमें एफ एक्सटर्नल उल्टा देना पड़ेगा इसको रोकने के लिए। ठीक है, तो इसे हम कह सकते हैं कि अगेंस्ट है वर्क। लेकिन अगर हम निगेटिव चार्ज रख रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट में ये भागेगा ही, लेकिन इसको पोटेंशियल देने के लिए हमें इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग देना पड़ेगा फोर्स। तो इसमें कहाँ से हुआ वर्क अगेंस्ट, इसमें तो वर्क अलोंग हो गया। तो ये जो आप पढ़ते आए हैं ये गलत है। वर्क अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड बिल्कुल पूरी तरह से गलत है। Work, work against conservative force होगा, यानी इलेक्ट्रिक लाइन, इलेक्ट्रिक लाइन के अगेंस्ट, अगेंस्ट वर्क काम करेगा। तो ये देखिए, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और ये पॉजिटिव चार्ज है तो इसकी इलेक्ट्रिक लाइन उल्टा निकलेगा, ये हम जानते हैं। लेकिन अगर ये निगेटिव चार्ज है तो इस पर इलेक्ट्रिक लाइन, जैसे कि ये इधर, ये इधर उल्टा भागेगा ही, लेकिन जिस तरफ भागेगा उसी तरफ इलेक्ट्रिक लाइन निकलेगा। ठीक है, तो फोर्स हमें रोकने के लिए इस तरफ देना पड़ेगा, तो ये उल्टा हो गया, फोर्स इधर एफ एक्सटर्नल इधर देंगे, इलेक्ट्रिक लाइन इधर निकला, तो ये देखिए उल्टा हो गया कि नहीं, तो ये हुआ वर्क अगेंस्ट। इधर फोर्स देंगे रोकने के लिए, इलेक्ट्रिक लाइन के अलोंग इलेक्ट्रिक लाइन निकलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग, तो इसमें भी वर्क अगेंस्ट हुआ। तो potential energy होता क्या है, U is equal to work होता है, वर्क एक्सटर्नल, वर्क एक्सटर्नल होता है। तो ये क्या होता है, फोर्स एक्सटर्नल इनटू डिस्प्लेसमेंट, कितना रोके, मान लीजिए डी आर फोर्स ले, इसको इंटीग्रेट करेंगे हम डी आर, क्योंकि ये एक ना सेगमेंट है, इंक्रीमेंट है, किसी रेडियस में ये इंक्रीमेंट दिखाता है। ठीक है, तो ये क्या होता है, potential energy होता क्या है, ये होता है रिक्वायर्ड वर्क, ध्यान से सुनिएगा, required work to change position and configuration of charge and system. ठीक है, अगेंस्ट कंजर्वेटिव फील्ड या इंटरेक्शन फोर्स, कंजर्वेटिव फील्ड को ही इंटरेक्शन फोर्स बोलते हैं। ठीक है, इसमें without change in its kinetic energy आता है। ठीक है, काइनेटिक एनर्जी के चेंज के बिना ही पोटेंशियल अप्लाई किया जाता है। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि जहाँ से हम पोटेंशियल को अप्लाई करेंगे, जहाँ से चार्ज को डिस्प्लेसमेंट को मानेंगे, जिस एक्सिस पे से मानना चालू करेंगे उसे हम रेफरेंस पॉइंट मानते हैं, वहाँ पर potential energy जीरो होता है। इसे अपने जहन में बैठा लीजिए। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं कि होता क्या है। तो ये देखिए, फोर्स एक्सटर्नल होता है इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एफ इंटू डी एस, ये हम जानते हैं वर्क होता है। अगर जैसे हमें फील्ड के अगेंस्ट में काम करना है तो माइनस फोर्स ऑफ फील्ड भी लिख सकते हैं, ठीक है। हम अपने फोर्स को फील्ड के फोर्स के इक्वल करेंगे लेकिन अपोजिट रहते हैं, इसलिए माइनस इंटू डी आर ये भी होगा, ठीक है। इसको इंटीग्रेट करेंगे जिस इंक्रीमेंट मतलब जहाँ से जहाँ तक होगा, ठीक है, जहाँ से जहाँ तक हमें ये डिस्प्लेसमेंट इसका होगा, ठीक है। तो आगे हम पढ़ते हैं, एक हम न्यूमेरिकल के अलॉन्ग आपको कॉन्सेप्ट देंगे, ठीक है। हम ज़्यादा इसमें थ्योरी पढ़ाएंगे नहीं आपको, क्योंकि JEE एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टॉपिक पे क्वेश्चन पूछता है, तो इसलिए हम आपको एक न्यूमेरिकल के अलॉन्ग हम कॉन्सेप्ट देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा एक क्वेश्चन, इसके अलॉन्ग हम आपको समझाएंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाकई में होता क्या है, ठीक है। तो हम जानेंगे जैसे कि ये हो गया चार्ज, इसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड इन्फानाइट से किसी रेडियस are not पे लाते हैं, ठीक है। Are not पे लाएंगे तो ये इस पर फोर्स लगाएगा क्यू, इसका फोर्स, इसका चार्ज है क्यू, तो ये अपने चार्ज और इस इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स क्यू इंटू ई लगाएगा। लेकिन ये भी हम एक्सटर्नल फोर्स देकर ला रहे हैं तो इधर होगा एफ एक्सटर्नल, ठीक है। तो इस पर इसका potential energy कितना होगा, D U is equal to क्या होगा, वर्क डी यू एक्सटर्नल होगा, एक्सटर्नल। अब ये एक्सटर्नल फोर्स को माइनस फोर्स ऑफ फील्ड भी लिख सकते हैं, ठीक है, force of field into into D R, ठीक है। डी आर देखिए, डी आर को इंटीग्रेट करेंगे इनफाइनाइट से are not तक, ठीक है। तो इनिशियली किस पे है, इनफाइनाइट पे, लेकिन लाना कहाँ है पर, are not पे लाना है। तो फील्ड का फोर्स ही आप जानते ही हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स क्या है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड पे फोर्स लगेगा तो कैसे होता है, तो Q upon four pi epsilon naught क्या होता है, आर स्क्वायर होता है, ठीक है, इंटू ये हो गया इलेक्ट्रिक फोर्स, फोर्स पूछा है तो दोनों चार्ज का, दोनों charge into upon four pi epsilon naught into दोनों के बीच का रेडियस आर स्क्वायर, ठीक है, are not square, sorry गलती हो गया, are not square, ठीक है, into D R, D R को इंटीग्रेट करेंगे, डी आर को इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से इंटीग्रेट करना है, इनफाइनाइट से are not तक, ठीक है। तो ये फार are not वैसे ही बन जाएगा, तो इसे हम आर ही लिखते हैं। तो ये क्या हो गया, ये कांस्टेंट बाहर निकल जाएगा, तो अंदर बचा D R by R square, इसको इंटीग्रेट करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे इनफाइनाइट से are not तक, ठीक है, सॉरी, और ये कांस्टेंट को हम के लिख देते हैं। के इज इक्वल टू क्या होगा, K is equal to Q into Q naught upon four pi epsilon naught, ये हो गया के बराबर, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम जानते हैं, हम इन डिफ्रेंसिएशन में आप एक हमारे ही वीडियो लेक्चर डिफ्रेंसिएशन भी बनाए हैं जिसमें हम ये समझाएं कि D R by R square is equal to minus one by R होता है। अब लिमिट रखेंगे कहाँ से कहाँ तक, इनफाइनाइट से are not तक, तो ये माइनस है, माइनस को हटाने के लिए लिमिट को चेंज कर देंगे तो वन बाई are हो जाएगा कहाँ से कहाँ तक, तो are not से इनफाइनाइट तक, और के कांस्टेंट रहेगा। ये देखिए इधर देखिए, सॉरी, इधर देखिए, तो इसको हम इधर ला के समझाते हैं, ठीक है। तो फोर्स क्या मतलब कि डी you potential energy कितना हो जाएगा, K into one by infinite minus one by R naught, ठीक है। तो ये निगेटिव एक पहले से ही था, इस पर एक निगेटिव पहले से था और एक निगेटिव अब आ गया इससे, तो ये पॉजिटिव, एक निगेटिव इधर से आ गया, एक निगेटिव माइनस के पहले से ही था, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, एक बटे इनफाइनाइट टेन टू जीरो हो जाएगा, are not हो जाएगा। तो के is equal to क्या होगा, Q Q naught upon upon four pi epsilon naught into into one by R naught. ये हो गया, ये हो गया potential energy. अगर हम किसी भी चार्ज क्यू not को इनफाइनाइट से are not तक लाएंगे, और इनफाइनाइट से किसी सरफेस पे लाना ही potential energy कहलाता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे हम आपको एक न्यूमेरिकल देते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा न्यूमेरिकल, इस पर आप इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अप्लाई करके Q one and Q two, Q two की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हम आपको थोड़ा हिंट दे देते हैं, फिर पॉज करके वीडियो को ट्राई कीजिएगा, हम तो इसका सॉल्यूशन लेंगे आगे। देखिए ये दोनों चार्ज है, इसमें ये स्लोप है, ठीक है। ये देखिए दोनों के चार्ज के बीच का जो ये डिस्टेंस है ना, ये पाँच सेंटीमीटर है। तो ये जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का ये जो ग्राफ है, ये एक एक्सिस पे टच कर रहा है दोनों के डिस्टेंस को, ठीक है। टच कर रहा है तो यहाँ जीरो हो जाएगा। अब हम यहाँ से ये समझ रहे हैं कि एक डिक्रीजिंग स्लोप है, एक इंक्रीजिंग स्लोप है, एक डिक्रीजिंग है, एक इंक्रीजिंग है। तो जब ये अगर हम इस स्लोप को we one मानेंगे और इस स्लोप को we to मानेंगे तो दोनों को डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग को प्लस करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक समझा दिए हम आपको, आगे आप लगाएंगे, ठीक है। तो आप ट्राई कीजिएगा, हम आपको इरेज करके पूरा समझाते हैं शुरू से, ठीक है। तो ये देखिए, ये सॉल्व कैसे करेंगे हम, ये we one और we to, we one की जगह पे one by four pi epsilon naught और क्यू वन आ जाएगा, ठीक है। तो क्यू वन बाई टू, इसका डिस्टेंस मतलब ये चार्ज अपॉन इसका रेडियस, इसका रेडियस थ्री है, plus one by four pi epsilon naught into Q two, इस charge upon charge by distance, distance कितना है टू, ठीक है। ये जीरो आ जाएगा, ये उसे उस तरफ ले जाएंगे तो क्या आ जाएगा, Q one by three is equal to minus Q two by two, तो Q one is equal to minus three by two Q two, ये आ जाएगा। अब ये आ जाएगा तो इसको हम किसी वैल्यू में रख के हम ट्राई कर लेंगे। तो हम देखते हैं, इसको हम इसमें रख देंगे, क्यू वन की वैल्यू इसमें रखेंगे तो क्या जाएगा, minus three by two Q two plus Q two is equal to minus four mu coulomb ना, इधर टू वन जा two minus Q two by two is equal to minus four microcoulomb, ये ये कट जाएगा तो Q two is equal to eight microcoulomb आ जाएगा, ठीक है। Q two is equal to eight microcoulomb आ जाएगा, तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे एट तो फोर आएगा, तो Q one is equal to minus twelve microcoulomb आ जाएगा। तो ये आपका आंसर आ गया। ये देखिए फ्रेंड्स आपका आंसर आ, आ चुका है। तो इसको अब हम सॉल्व कर चुके हैं, तो आगे हम आपको कुछ और सिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स ये अब हमको हम potential energy समझा चुके हैं। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है ये आपको समझाते हैं, तो इरेज कर देते हैं इसको, ठीक है। ला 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 ला। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हमको समझाते हैं कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। Electric field is equal to क्या होता है? Electric field is equal to होता है वी बाई आर, ठीक है। Potential, electric potential upon radius, electric potential upon radius करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगा। तो अगर हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को वी से डिनोट करते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी को यू से डिनोट करते हैं, ठीक है। सॉरी, potential energy को यू से डिनोट करते हैं। तो V is equal to E into D R, D R increment है कि कहाँ से कहाँ तक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अप्लाई करना है, ठीक है। तो अगर हम मानेंगे we is equal to, तो फील्ड के अगेंस्ट है तो minus E into D R, इसको इंटीग्रेट करेंगे जहाँ से जहाँ तक हमें लेना है। तो पोटेंशियल इसमें क्या होता है, required work to carrying unit charge from infinite to particular point, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो गया। तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, इसका वी वैल्यू आएगा Q upon four pi epsilon naught into R आएगा, ठीक है। इसमें भी वो उसकी तरह वैल्यू सेम रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हम पढ़ लिए, बस इतना आप जानते रहिएगा, इतना कॉन्सेप्ट है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वर्क करता है, ठीक है। तो D V is equal to minus E D R, ये फार्मूला है इसका। तो अगर हम इसको एनर्जी के टर्म में लिखें तो D V electric potential energy equal to electrical energy potential energy upon charge. किस चार्ज से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है उसकी एनर्जी अपॉन वही चार्ज करेंगे तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो गया आपका। अगर ऐसे इसको हम मैग्नीट्यूड वाइज लिखेंगे तो ई को मैग्नीट्यूड वाइज लिखेंगे तो V two minus V one upon R two minus R one, positive लेना है मैग्नीट्यूड में तो मॉड लगा देंगे, ठीक है। ये हो गया। ये हमेशा इलेक्ट्रिक, जैसे कि इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक जैसे V is equal to minus E D R हम आपको यहाँ पर समझाया ना, ये होता क्या है, ये हम क्यों लिखे हैं वी, वी क्या होता है, ये क्या है, line integral of electric field है, ये line integral of electric field है। जैसे कि यहाँ पर होता है फ्लक्स में हम आपको पढ़ा चुके हैं mine flux is equal to E dot D S. तो ये क्या है, ये क्या है, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है। ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या था, surface integral of electric field है, ठीक है। ये लाइन इंटीग्रल है। तो बस हो गया, आपको हम इतना ही पढ़ाना था हमें। Thank you.